आप सभी को नमस्कार। और सर्वप्रथम आज, आज का दिन हम सभी के जिंदगी का खास दिन है और खास दिन आज जिंदगी बदल देने वाले diamond celebration में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं मैं। वक्त है यह जानने का और समझने का कि हम लोग यहां पे क्यों एकत्रित हुए हैं, आज क्या-क्या होने वाला है, क्या-क्या हम पाएंगे या ले सकते हैं। आज यहां पे इकट्ठा होने का उद्देश्य क्या है, या आपके मन में सवाल होना चाहिए या होगा, या ऐसे ही कुछ सवालों का जवाब लेने के लिए आप बहुत दूर से चल चल कर यहां तक आए हैं। मेरा नाम परशुराम है, मैं बो-, गोरखपुर से हूं। इस बिजनेस को मैं तेरह साल से कर रहा हूं। इस आगरा की धरती में आया था, कोई काम मुझे मिल जाए, जॉब मिल जाए कोई मुझे प्राइवेट, क्योंकि उस समय मैं गवर्नमेंट जॉब से निष्कासित था, तो मैं प्राइवेट जॉब की तलाश में यहाँ पे था। तीन महीने तक मैंने जॉब की तलाश किया, मुझे जॉब नहीं मिला। निराश होके एक दिन एक चौराहे पे बैठे हुए थे और इसी बिजनेस की जानकारी जैसे आपको दी गई है, तरीका वही रहता है, अलग-अलग व्यक्ति को अलग-अलग तरीके से बताया जाता है। मुझे भी बताया गया, तो वो जॉब तो नहीं मिला, लेकिन बिजनेस मुझे मिल गया इसी आगरा में। और इसको मैंने स्वीकार किया, क्योंकि स्वीकार न करने का कोई और ऑप्शन भी नहीं था। लेकिन यह सोच के स्वीकार नहीं किया कि एक दिन आगरा में एक एक दिन में तीन दिन diamond celebration होगा, यह सोच के स्वीकार नहीं किया था। मात्र इतना सोच के स्वीकार किया था कि जो जॉब है वहां पर भी काम करने से कुछ पैसे मिलेंगे और यहां पर भी काम करेंगे तो कुछ पैसे यहां पे भी मिल जाएंगे। कुछ पैसों के लिए मैंने इस बिजनेस को शुरुआत किया था, शुरू कर दिया। मुझे कुछ ज्ञात नहीं कि क्या है, कैसे काम करता है, यहां पे कितनी बड़ी उपलब्धि हासिल हो सकती है, ऐसा कुछ नहीं पता। ऐसे ही एक दिन इवेंट हुआ इसी आगरा में, और एक व्यक्ति पेशे से इंजीनियरिंग फील्ड से थे और उनका एक डायमंड प्रमोशन हो रहा था। और मेरे जिन्होंने मुझे इस बिजनेस में स्पॉन्सरिंग किया था, उन्होंने कहा कि आइए आपको एक चीज दिखाते हैं जिसको देखने के बाद आपकी जिंदगी बदल जाएगी। मैंने कहा एक बार तो आप बदल ही चुके हैं प्लान दिखा के, तो अभी ये प्लान पूरा नहीं हुआ क्या? उन्होंने कहा ये प्लान इतना बड़ा है कि इसको समझने में ही कई साल लग जाता है। तो आइए आपको इसी प्लान का, मैंने जो आपको प्लान दिखाया है वो एक समुद्र, जहां समुद्र है उस समुद्र से एक लोटा पानी ले आके दिखाया आपको। आपको समुंदर अभी देखना बाकी है। मैंने कहा उस समुंदर देखने के लिए कहाँ जाना पड़ेगा? बोला वो वहां जाना पड़ेगा, एक हाल है यहाँ पे, वहां पे सूर सदन। मैंने कहा ठीक है चलता हूं मैं। मैं आया और ऐसे इवेंट में एंट्री हुई, घंटों लाइन में लगा रहा, खाने के लिए लाइन, फिर उसके लिए लाइन, लाइन पे लाइन, और कुछ समझ में आया नहीं। फिलहाल आके किसी तरह से चुपचाप बैठ गए। और बैठने के बाद फिर मैंने संकल्प लिया कि आया हूं, अगर इतनी बड़ी बात है तो कुछ तो जरूर होगा। यूं ही लोग इतना आयोजन नहीं किए होंगे इस तरह से, मतलब व्यवस्थाएं, कुछ तो बड़ा बात है। तो मैं आके चुपचाप बैठा रहा और अब कहा बैठ जाओ कुर्सी पे। मोबाइल वगैरह उस जमाने में कोई बड़ा था नहीं, छोटा था, उसको बंद कर दिया। कहा अब मैं फुल इंजॉय करूंगा इस मीटिंग का और देखता हूं क्या है यहाँ पे। बैठा रहा, एक एक गतिविधि को मैं नोटिस किया, देखता रहा, सोखता रहा। और जब ऐसे ऐसे करके धीरे धीरे प्रोग्राम, शुरुआत में कुछ समझ नहीं आया, लेकिन धीरे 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 जिस लिए बुलाया गया था, जब वो पल आया, वो देखने के बाद मेरे रोंगटे खड़े हो गए और अंदर अंदर मैं सिहर उठा और मुट्ठी बांध लिया कि कुछ हो ना हो, सच में मुझे समुंदर दिखाया गया। अब विजय वाला पल तो एक दिन मैं अपनी जिंदगी में जरूर लाके दिखाऊंगा। और वही पल आज घटित होगा बहुतों के साथ। आज फिर स्वाति की बूंद गिरेगी, लेकिन सीप का मुंह खुला होगा तो मोती जरूर निकलेगा। बांस की पंगुरी एक टुकड़ी, उसकी कोई कीमत नहीं है तब तक जब तक एक संगतक के होठों से स्पर्श न हो जाए। एक संगत मिलती है तो बहुत मधुर ध्वनि देता है। और आज भी एक ऐसी संगत, एक ऐसा अवसर, एक ऐसी स्वाति की बूंद की वर्षा होने वाली है।
कि वो हमारी जिंदगी को एक नया अंजाम, एक नए मोड़ पे पहुंचाएगी। तो मैं आप सभी से विनम्र निवेदन सिर्फ इसलिए कर रहा हूं क्योंकि मैं आप ही की तरह आया था और ऐसे ही इवेंट से मेरा जिंदगी बदला है। मैं बिल्कुल नहीं चाहूंगा कि आपका मिस हो ये इवेंट। तो कृपया करके मोबाइल को आप जैसे भी हैं उसको साइड में रख लें और आप कीमती समय आपने खर्चा की कि वसूली होनी चाहिए कि नहीं। तो एक गाना है, मैं तेरे दर पे आया हूं, हेलो, कुछ करके जाऊंगा, हाँ, झोली भर के जाऊंगा, गाना है ये। तो सच बताऊं, ये सेफ साहब ऐसा दर है, ऐसा यहां पे जो भी आया है वो झोली भर भर के आया है। मैं यहां आया था, थोड़ा कम ताली बजाएंगे, मैं यहां आया था एक जॉब की तलाश में, सेफ साहब के दर पे जो जो आया है, फ्रंट लाइन में ढेर सारे लीडर आए हैं, सभी ऐसे ही आए थे। आज सबकी झोलियां भर गई हैं और मेरी भी झोली इतनी भर गई है कि वर्ल्ड की सबसे महंगी एक्सयूवी मैं चलाता हूं, किंग है एक्सयूवी का, वो मैं चलाता हूं। अब क्या चाहिए आपको? वही आपको मिलने की पूर्णतः संभावना है।
ਰੇਂਜ ਰੋਵਰ ਘੁੰਮੇ ਤੇਰਾ ਯਾਰ ਨੀ ਹੋ ਲੈਂਸਰਾਂ ਨੂੰ ਕੌਣ ਪੁੱਛਦਾ। ਰੇਂਜ ਰੋਵਰਾਂ 'ਚ ਘੁੰਮੇ ਤੇਰਾ
तो आपको अपने आप को संकल्पित होना है सबसे पहले कि मैं रुपया पैसा सब कुछ खर्चा किया हूं, आया हूं तो कुछ जरूर लेके जाऊंगा। क्या संकल्प लेते हैं आप सभी लोग? लेते हैं आप सभी लोग? तो ये आपके अंदर एक टीचेबिलिटी, एक सोखने की ताकत आपको लेके आना है। और जो बड़े खास इवेंट यहाँ होने वाले हैं वो मैं आपको बता देता हूं क्रमशः। नंबर वन, आपको जितने भी लोग इस मंच पे दिखेंगे वो हमारे बीच से होंगे। हम बड़े-बड़े महापुरुषों और महात्माओं की, बड़े-बड़े वीरों की कहानियां पढ़ते हैं, उनसे इंस्पायर होते हैं, होना ही चाहिए। लेकिन जब हमारे बीच का भाई हमें इंस्पायर करे कि मैं कर सकता हूं और आप भी कर सकते हो, तो ये हमारे एकदम प्रैक्टिकल फायदे में आता है। तो हमारे बीच से ऐसे ढेर सारे लोग आएंगे जो आपको इंस्पायर करेंगे डायमंड बनने के लिए। ये एक इवेंट होगा। उसके बाद जो बड़ा इवेंट होगा, यहाँ पे जो बड़ा धमाका होगा, आज हम सभी लोग तीन डायमंडशिप को देखने वाले हैं, थ्री डायमंड प्रमोशन देखने वाले हैं, जिसको देखने के बाद, एक देखने के बाद अगर अस्सी परसेंट होगा और दूसरा देखने के बाद हंड्रेड परसेंट, तीसरा जाते जाते तो आपके अंदर से आवाज आएगा कि मैं ही डायमंड हुआ।
और उस चीज को अंजाम देने के लिए जो हमारे बीच में कोच हैं, जो मेंटोर हैं, जो पथ प्रदर्शक हैं, जिनके द्वारा ये संचालित होता है, जिनके द्वारा मेरे मुंह से आवाज आ रही है, जिन्होंने हजारों लोगों को जिंदगी को बदल के रख दिया है, जो इस इंडे-, इस देश में एक क्रांति का रूप छोड़ देकर बहुतों को फाइनेंशियली फ्रीडम दे चुके हैं, जिनकी उपलब्धि बहुत बड़ी है, वो साक्षात आज मिलेंगे और मंच पे आज उनको उनकी बहुत सारी कीमती बातों को, ऐसी बातों को आप सुनेंगे जो आपको डायमंड या जिंदगी बदलने में चार चांद लगेगा। ये वाला पल तो सबसे खास पल होने वाला है, क्योंकि ये मैं आपको रियल बता दूं, मैं कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूं, बल्कि रियलिटी का हंड्रेड परसेंट का भी दस परसेंट भी नहीं बता पा रहा हूं जो होने वाला है। और हमारे बीच में दो महान शख्सियत हैं। डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में पिछले बाईस साल से देश में काम चल रहा है। मैं बहुत गारंटी के साथ बोल सकता हूं, इतना बड़ा संगठन इस देश में कोई जोड़ी ने नहीं बनाया है, वो जोड़ी आज मौजूद है इस हाल में। जिनके टीम में प्रीमियम कारों की लाइन है, मिलनेयर्स की लाइन है, जिनके टीम में, जिनके टीम में इतने सिल्वर हैं कि काउंट ही नहीं कर सकते आप, इतने पर्ल टोपाज हैं कि काउंट ही नहीं कर सकते, इतने डायमंड सर के टीम में बन रहे हैं, उनको पूछना पड़ता आज कितना डायमंड बन रहा है, कौन है मालूम ही नहीं कितने डायमंड बने, इतने तेजी से डायमंड बन रहे हैं, इतना बड़ा संगठन। तो उनको अगर आप साथ साथ सुन लेंगे तो मजा आएगा कि नहीं? अब आपके बीच में बिल्कुल बाधा नहीं बनूंगा मैं। मैं यही सिर्फ बताने आया था कि आज की मीटिंग का इंपॉर्टेंस क्या है। आपको समझ आया? फायदा लेंगे आप सभी लोग। तो आपके गड़गड़ाती और तालियों के साथ मैं, मैं माइक देना चाहूंगा और आगे की एक्टिविटी पर आप लोग पूर्णतः ध्यान दीजिए। धन्यवाद।